Again welcome to all AVS English Zone. आज आपके सामने मैं इंटर का क्लास बारह का पोएम नंबर दो कवर करने वाला हूँ, जो स्टेफन का लिखा हुआ है। अगर आपने देखा होगा तो स्टेफन, पूरा नाम समझ सकते हैं, STEPHEN SPENDER का लिखा हुआ है। और पोएम का नाम है AN ELEMENTARY SCHOOL CLASSROOM IN A SLUM। सबसे पहले इसको बताने से पहले कुछ इसके थीम्स हैं, कुछ इसके नोटिफिकेशंस हैं, उसको मैं चाहूँगा आपको मैं शेयर कर दूँ। ये पोएम जो है STEPHEN SPENDER बनाया था और ये उस चीज़ के उस बेस पर आधारित पोएम है। इंग्लैंड के एक जगह है जिसका नाम जो है वो आप देख सकते हैं, किताब में भी लिखा हुआ है, एक टायरोलिज, टायरोलिस वैली नाम का है, टायरोलिज वैली है। और उस वैली में एक छोटी सी स्लम बसा हुआ है। स्लम का मतलब एक छोटा सा कस्बा, गंदी बस्ती बसी है, गंदी गांव बसी हुई है। कस्बे का मतलब है कि, कि ऐसा इलाका जहाँ पे ऐसा जगह जो बहुत ही मैले कुचैले जगह हो और साफ सुथरा न हो, अनएजुकेटेड हो, ये इसका मतलब समझ सकते हैं। तो वहाँ के रहने वाले लोगों के बच्चों के ऊपर ये स्टोरी, एक पोएम लिखी गई है। स्पेंडर जो हैं, STEPHEN SPENDER जो हैं, उन्हीं पोएमों के आधार पर, यानी उन्हीं जगहों के आधार पर, टाइगोलस वैली जो है उसी जगह के जो लोग रहते हैं उन लोगों के रहन सहन और उनके परिवेश के आधार पर इस पोएम को उन्होंने लिखा है। पोएम थोड़ा लंबी है, बड़ी है, इसलिए थोड़ा सा धैर्य बनाए रखेंगे। पूरी कोशिश होगी कि आपको बेहतर से पोएम इस पूरी कविता को मैं समझा सकूं। तो समरी क्या है इस पोएम का? आज और हम आप दोनों सभी लोग कहीं ना कहीं किसी गांव, किसी कस्बे या किसी टाउन के सभी लोग रेसिडेंशियल हैं, निवासी हैं। और अभी भी इतना ज़्यादा विकसित होने के बावजूद भी, चाहे वो हमारी कंट्री हो या किसी और देश के, किसी और देश की बात हो, ये सारे कुछ ऐसे भी जगह होते हैं जो पॉलिटिकल या किसी भी तरीके के वादों के शिकार होते हैं, जहाँ पर बड़े-बड़े वादे कर दिए जाते हैं, लेकिन धरातल पे वास्तव में ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
चुनाव या जो भी कुछ इलेक्शंस होते हैं उसके पहले सारी चीज़ें बता दी जाती हैं, ऐसा होने वाला है, हमारी सरकार बनेगी या ऐसा कुछ होगा। इस टाइप का पूरी चीज़ें को हमको एक तरह से वोटर्स को लुभाने के लिए तमाम तरीके की बातें लोग कर देते हैं। लेकिन जब उस चीज़ को पूरा करने की बात आती है तो लोग पीछे हट जाते हैं। सेम वही चीज़ें हैं, इसमें भी वही चीज़ बताई गई है कि जहाँ पे ऐसे जगह पे जहाँ के परिवार, जहाँ के परिवेश, जहाँ का माहौल, इतने लोग अनएजुकेटेड भी हैं और वहाँ का पूरा परिवेश इतना ज़्यादा कुछ है, लेकिन फिर भी एक नॉर्मल लाइफ वो लोग नहीं ले पाते हैं। जिस तरह एक कॉन्वेंट स्कूल में, जिस तरह एक बड़े कॉलेज में, जिस तरह बड़े एक सिटीज़ में या फिर एक तरह से कह सकते हैं कि कस्बों में जिस तरह विद्यालयों के बच्चे रहते हैं, वह सुविधाएँ, वो कन्वेंस अन्य जगह के बच्चों को जो इसमें वैली का जिक्र किया गया, वहाँ के कस्बे के बच्चों को नहीं मिल पाती है। तो सीधा सीधा मतलब है कि जो जगह अगर बेहतर जगह है, वहाँ पे education बढ़िया है, लोग अच्छे हैं, पॉलिटिशियंस बढ़िया हैं और सपोर्टर्स अच्छे हैं, तो वह जल्दी विकसित हो जाता है। लेकिन जहाँ पर लोगों की नज़र नहीं पहुँचती है, वह थोड़ा पिछड़ जाता है और सुविधाओं से वंचित हो जाता है। एज एग्जाम्पल कुछ स्कूल्स ऐसे भी हैं जहाँ पर अभी वो सुविधाएँ नहीं उपलब्ध हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी स्कूल्स होते हैं जहाँ पे सारी सुविधाएँ उपलब्ध हैं। तो जो ऐसे स्कूल जहाँ पे पूरी सुविधाओं से लैस है, हर चीज़ मुहैया कराई जाती है, वो ठीक, लेकिन जहाँ पर ये चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं, जहाँ पर सुविधाओं को वंचित रखा जाता है लोगों को, वहाँ के जो बच्चे हैं अगर वो इन स्कूल में जाएंगे तो क्या होता है। आप देख सकते हैं कि इस कविता में ऐसे स्कूल की बात, ऐसे कस्बे की बात की गई है और उस कस्बे में एक ऐसा स्कूल है जहाँ पर बच्चे जब जाते हैं तो दुबले पतले कुपोषित होते हैं और यहाँ तक कि वो जो दीवारें बनी हुई हैं उस स्कूल की, पूरे एक तरह से कह सकते हैं कि पूरे डोनेशंस पर बनी हुई हैं, चंदे पर वो मकानें बनी हुई हैं और उन मकानों के अंदर जो पोस्टर्स लगे हुए हैं, जो विलियम शेक्सपियर का एक फोटो भी लगा हुआ है और एक तरह से कह सकते हैं कि टाइकोस वैली का एक फ़ोटो भी लगा हुआ है और दूसरी चीज़ तरह तरह के डिफरेंट टाइप्स के फ़ोटोज़ लगे होते हैं। तो ज़रा आप सोच सकते हैं तो जो उस क्लास के बच्चे जो उसमें पढ़ेंगे, जिनको किसी प्रकार का कोई सुविधा नहीं है, तो आप ये देख सकते हैं छोटे छोटे बच्चे होते हैं, वो क्या करते, उनके अंदर चोरी की भावना आती है। वो ये सोचते कि उस फोटो को चुरा लें, उस बाल को चुरा लें, उसको चुरा लें, इसको चुरा लें।
वजह क्या है कि उनके जीवनों में चीज़ों का अभाव होता है और वह उन चीज़ों को हकीकत मान बैठते हैं और उस चीज़ को लेने के लिए एकदम लालायित होती हैं और उसको हर कीमत वो लेना चाहते हैं। उनकी पूरी दुनिया उसी में सिमट जाती है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कविता के माध्यम से हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले शुरू करने से पहले इसके जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उसके बारे में समझ लिया जाए, क्या कहानी है और इस जो किताब में जो वर्ड्स डिफ़िकल्ट्स हैं उसके मतलब क्या हैं, जिससे आपको पढ़ने में आसानी होगी। और फिर भी अगर दिक्कत होगी, किताब अगर आपके पास है तो ले लीजिए, अगर नहीं हो तो स्क्रीन पूरी किताब का मैंने पोएम को डाला हुआ है, आप उसको देखकर पढ़ सकते हैं। चलिए मीनिंग को नोट कर लीजिए। फार फार फ्रॉम का मतलब क्या? बहुत बहुत दूर। गस्टी का मतलब होता है झोंका, वेव्स का मतलब होता है लहर। रूटलेस जड़ विहीन, जिसमें जड़ ना हो। वीड्स का क्या होता है? जंगली पौध, जंगली होते, जंगली एक तरह से घास फूस होते हैं जो बिना जड़ के होते हैं। हेयर सबको मालूम है, बाल होते हैं। पैलर का मतलब होता है पीला पड़ना, चेहरा पीला पड़ जाना। सीमिंग होता है दिखाई देना या प्रतीत होना। स्टंस का, स्टंटेड का मतलब क्या होता है? अविकसित होना। अविकसित का मतलब जिसमें अभी तक सृजन नहीं हो पाया सही से, सही से उसका विकास नहीं हो पाया। ट्विस्टेड मतलब मुड़ा हुआ है। बोन्स का मतलब सभी पता है, हड्डियां होती हैं। रिसाइटिंग होता है रिकॉल करना, दोहराना, रिवाइज करना। नाल का होता है गांठ, गांठ जब बन जाती हो बॉडी के अंदर गांठ बन जाती हो। डिजीज का मतलब क्या होता है? बीमारी होती है, ठीक है। हम्म डीम का मतलब क्या होता है? धुंधला होता है। अननोटेड का मतलब होता है छोटा, बहुत ही छोटा, जिस जो नोट भी करने लायक ना हो, जो लिखित करने के भी ना हो, जिसको सोचने भी लायक ना हो, बहुत छोटा, बहुत संक्षिप्त। शोर का मतलब खट्टा होता है। वाल्स का मतलब दीवारें। डोनेशंस का मतलब चंदा। डाउन का मतलब होता है उषा काल, प्रातः का समय, D A W N. बेली सबको पता है, एक फूल होता है, फ्लावरी फूल ही होता है। ट्राइलोस वैली जो इंग्लैंड में एक जगह है जिसको नाम ट्राइलोस वैली नाम से है, उस जगह की बात की गई है। अवार्डिंग ले जाती है या दिखाती है उधर, परिचय कराना अवार्ड का मतलब।
इस, अ, सील्ड का मतलब होता है सबको पता है, बंद होना, पैक होना। कैप्स का मतलब छोटा-छोटा अंतरीप जो होते हैं उनकी बात होती है, कैप्स का मतलब। वीड का मतलब घृणा करना। टेम्पटिंग का मतलब इंटाइज करना या लुभाना, किसी को लालच देना, टेम्पटिंग करना। स्टील का मतलब चुराना। स्लाइली में धूर्तता होती है। क्रैम्ड का मतलब होता है तंग, तंग या परेशान। होल्स का मतलब यहाँ घर से मतलब है, छेद से मतलब नहीं है, घर से मतलब है, जिन घरों में वो रहते हैं। फॉग का मतलब धुंधला होता है, कोहरा होता है। एंडले-, एंडलेस अंत तक। स्लैक का मतलब विकार, अ, विकार च-, चीज होता है, मतलब जितने भी स्लैक्स होते हैं बेकार चीजें, बेकार मतलब बकवास की चीजें, स्लैक का मतलब। हिप का मतलब ढेर होता है, heap H E A P, heap मतलब क्या, ढेर। स्किन का मतलब चमड़े होते हैं। पिप का मतलब झांकना होता है। स्पेक्टिकल सबको पता है, चश्मा होता है। मेंडेड का मतलब होता है मेंडेड, मरम्मत करना, ठीक है, मरम्मत करना, मेंड करना, सुधार करना। बिट्स का टुकड़े। फॉगी का मतलब धूमिल, वही फॉग से बना हुआ है, धुंधला दिखाई देना। स्लम का मतलब सबको मालूम है, गंदी बस्तियां। ब्लाड का मतलब दंगा होता है। डूम का मतलब नाश या प्रलय, जिसको हजार्ड भी कह सकते हैं, डिस्ट्रक्शन का भी नाम दे सकते हैं। कैटाकॉम्ब का मतलब क्या, कब्र होता है, वैसा कब्र क्या जो ताखाने में बना होता है, ताखाने की जो कब्र होती है उसको कैटाकॉम्ब्स के नाम से जाना जाता है। एज्योर नीला दिखाई देना। टंग्स में जबान सबको पता है। एंड I hope, नेक मतलब नग्न दिखाना, बेयर होना, दिखाई देना, नग्न दिखाई देना। सारे वर्ड्स को मैंने क्लियर किया है, फिर भी अगर कोई ऐसा भी वर्ड है आपको दिक्कत होगा तो कमेंट्स में जब लिख के बताएंगे। तो चलिए without wasting time let's start our lesson. बता रहे हैं कवि बताना चाहते हैं, STEPHEN SPENDER जो है वह उस ELEMENTARY SCHOOL की तरफ इशारा करके बताना चाहते हैं वहाँ के बच्चों के बारे में। वो बता रहे हैं क्या, फार फार फ्रॉम, बहुत बहुत दूर, गस्टी वेस, हवाओं के झोंकों से बहुत बहुत दूर है। क्या हवाओं के झोंकों से बहुत बहुत दूर है? These children faces, जो बच्चे इस स्कूल में पढ़ते हैं उन बच्चों के जो चेहरे हैं वह बहुत बहुत हवाओं के झोंकों से दूर हैं। क्लियर?
लाइक और कैसे कर रहा है कि लाइक रूटलेस वीड्स, वे बच्चे यानी उन बच्चों के जो हेयर हैं, जो बाल हैं, एकदम रूटलेस हैं, जड़विहीन हैं, जैसे घास फूस बाल इधर उधर बिखरे हुए बाल, घास फूस, जैसे घास फूस क्या होता है, जो तिनके होते हैं इधर उधर निकल जाते हैं, उसी प्रकार से इन बच्चों के जो बाल हैं वो इधर उधर बिखर गए हैं। कह रहा है कि the hair turn around their pallor, उनके पीलेपन चेहरे पे, उनके कुपोषित या जो चेहरा पीलापन उनका दिखाई दे रहा है, उन पीले चेहरों पर उन बच्चों के जो बाल हैं जो ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे मानो जंगली कोई घास फूस हो, जो बिना जड़ बिना जड़ों के घास फूस वाले पेड़ पौधे हैं, उनके जैसे जिस तरह वो बिखरे रहते हैं, उस प्रकार से इन बच्चों के बाल भी इनके चेहरों पर बिखरा पड़ा हुआ है। क्लियर। The tall girl, एक लंबी लड़की, with her weight down head, जो अपने सर के भार की वजह से, वेट का मतलब होता है वजन, हेड का मतलब सर, यानी अपने सर के भार की वजह से अपने सर को क्या किए, झुकाई हुई है। समझेंगे, the tall girl with her weight down, यानी एक लड़की है, लंबी लड़की है जो अपने सर के वजन के वजह से अपने सर को क्या हुई है, उसी क्लास में झुकाए हुए है। आगे, द पेपर स्टीमिंग बॉय, और एक ऐसा बच्चा भी है जो पेपर स्टीमिंग, पेपर कैसा होता है, हल्का पतला होता है, हल्का सा हवा भी देंगे तो उधिया जाएगा, उड़ जाएगा। तो इसमें जो बच्चा है उस क्लास में बैठा हुआ एक लड़का भी है जो बेचारा एकदम पेपर के जैसा एकदम पतलू टाइप का है, ठीक है। मोटू पतलू का एग्जाम्पल आप ले सकते हैं एक, ठीक है, कि जो पतलू टाइप का है वो बेचारा अपने शरीर के वजन में है ही नहीं और एकदम पतला दिखने वाला एक बच्चा है जो उस क्लास में बैठा हुआ है और एकदम पेपर के जैसा पतला दिखाई दे रहा है। विद रेड साइज, और उस बच्चे की जो आंख है, अब पतला बच्चा है तो आंख भी उसका चूहे जैसा ही दिखाई देगा, और उस बच्चे की जो आंख है वह चूहे के जैसी छोटी छोटी है। द स्टंटेड, और वह अविकसित है। अविकसित का मतलब कुपोषित है। कुपोषित इसलिए है कि उस, वह एक ऐसे परिवार से बिलोंग करता है जहां पर सुविधाएं सही से उसके पास मौजूद नहीं है। क्लियर है? ठीक है सर। हम्म। अनलकी एयर, अनलकी एयर का मतलब क्या, दुर्भाग्यशाली है वो। दुर्भाग्यशाली क्या, एयर है, यानी एक तरह से दुर्भाग्यशाली एयर है। एयर का मतलब होता है क्या, उत्तराधिकारी। उत्तराधिकारी का मतलब क्या होता है, ऐसा चीज जो किसी के पिता माँ बाप के, ठीक है, माँ बाप के विरासत में जो चीज पुत्र को मिलती है उसको हम एयर बोलते हैं। क्लियर? तो वही कह रहा है द स्टंटेड वन, अविकसित है उसका शरीर है, अनलकी एयर, और एक वह दुर्भाग्यशाली उत्तराधिकारी है ऑफ ट्विस्टेड बोन्स, क्योंकि उसकी जो हड्डियां हैं वह एकदम ट्विस्टेड हुई हैं, मुड़ी हुई हैं, ऐठी हुई हैं, अर्थात उसकी पूरी जो बॉडी की हड्डी है वह बहुत ही कमज़ोर है, ऐठी हुई है, और वह जो ऐठी हुई हड्डियां हैं उसे अपने पेरेंट्स के द्वारा दिया गया विरासत में उसको मिला हुआ है। ठीक है, आगे देखते हैं। रिसाइटिंग, रिसाइटिंग, रिसाइटिंग जो दोहरा रहा है, क्या दोहरा रहा है? फादर्स स्नार्ल्ड डिजीज, अपने पिता के स्नार्ल्ड मतलब गांठ, डिजीज बीमारी, जो अपने पिताजी के गठिया वाले बीमारी को दोहरा रहा है। एग्जाम्पल इसका मतलब जिसके पिताजी को ऐसा देखा जाता है, आप लोगों ने हेरेडिटी का नाम सुना होगा, आनुवांशिक लक्षण या बीमारी, क्लियर है? आनुवांशिक लक्षण या बीमारी का नाम सुना होगा। तो जो माँ बाप जो बच्चों को बीमारी जो होती माता पिता को, अक्सर वह बीमारी बच्चों को भी हो जाती है। तो यहाँ पे जो वो बच्चा बैठा हुआ उस क्लास में, वह एकदम पतला दुबला दिखाई दे रहा है, और वह उसकी जो हड्डियाँ वो मुड़ी हुई हैं, ऐठी हुई हैं, और वह ऐसा इसलिए नहीं है कि वो बीमार है, बल्कि ऐसा इसलिए है कि उसके माता पिता का एक तरह से आनुवांशिक लक्षण उसके अंदर एक तरह उत्तराधिकारी उसको मिल चुका है, विरासत में उसके पिताजी का बीमारी मिल गया है, जिसके वजह से गठिया का रोग हो गया उसको, इस वजह से वो बेचारा पतला दुबला दिखाई दे रहा है, जो उसके पिताजी की बदौलत उसको मिला हुआ है। क्लियर है, समझ में? यानी अपने पिता की बीमारी को दोहरा रहा है, इसके पिता की भी था, इसको भी हो गया है। क्लियर हो गया ना? आगे देखते हैं। आई होप आपको ये अभी तक क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्या चीज है इसके बाद। हिज लेसन, उसका पाठ जो है फ्रॉम हिज डेस्क, यानी उसकी जो किताब है उसका जो पाठ है उसके डेस्क पर मौजूद है। A back of dim class, और वह उस क्लास के बैक में बैठा हुआ, पीछे बैठा है, लेकिन वहां पे डीम है, यानी रोशनी सही से पहुंच नहीं पा रही है, धुंधला है जहां पे वो बैठा हुआ है। वन नोटेड, यानी उसी क्लास में कह रहा है पीछे एक अननोटेड बच्चा है, यानी एक बहुत ही छोटा सा प्यारा सा बच्चा बैठा हुआ है। स्वीट एंड यंग, बहुत ही मीठा मधुर एक छोटा सा बच्चा है। हिज आईज, जिसकी आंखें लिव इन ए ड्रीम, जो दीवा स्वप्न देख रही हैं। अब छोटा सा बच्चा है तो वह अपने बड़े बड़े फ्यूचर को तो देखेगा नहीं, वह दीवा स्वप्न देखेगा, यानी जो भी चीज़ें वो देख रहा होगा, सोच रहा होगा, जैसा एक छोटा सा बच्चा सोचता है। क्लियर है? तो वही कह रहा है कि his eyes lives in a dream, यानी उसका जो आंखें हैं उस बच्चे का, वह एक दीवा के स्वप्न में खोई हुई है, बेचारा खोया हुआ कहीं और, उसको ना पढ़ाई से मतलब ना किसी और चीज़ से मतलब, वो एकदम खोया हुआ है। एज एग्जाम्पल दे सकते हैं, किसी भी छोटे छोटे बच्चे को आप अपने तरफ आकर्षित नहीं कर पाते हैं, उसका जब मन होगा तभी होगा।
उसको तभी आकर्षित कर सकते हैं जिसमें उस बच्चे का इंटरेस्ट होता है। आपके इंटरेस्ट से वो आपकी तरफ आकर्षित नहीं होगा। आपको इंटरेस्ट अगर आपको उसको अगर अपने तरफ अट्रैक्ट करना है तो उसके अनुसार ही आपको उसको इंटरेस्ट पैदा करना होगा, तब जाके वो कहीं करेगा। ठीक है, वो किसी भी अमीर परिवार का बच्चा हो, अगर उसको छोटा सा बैलून भी दिखाई देगा, भले से दो रुपये का हो, अगर अंबानी का लड़का हो, छोटा सा बच्चा हो, अगर उसको बाजार में दस रुपये एक रुपये का गुब्बारा पसंद आ जाए, और जबकि उसका पिता उस गुब्बारे का पूरा फैक्ट्री खरीद सकता है, लेकिन उस बच्चे को वह एक रुपये वाला गुब्बारा ही पसंद आएगा, जब तक वो नहीं मिलेगा परेशान करेगा। समझ सकते हैं आप। तो बच्चे की जो जो इंटरेस्ट होती है वह उसी को चीज़ को चाहता है। आप लाख फोर्स कर ली, नहीं ये ठीक है ये ठीक है, उसको नहीं मानेगा वो, उसको वही चाहिए जिसको उसने पसंद किया। क्लियर है? ऐसे ही तो वही कह रहा है उस बच्चे की जो आंखें हैं वो एक दीवा स्वप्न में खोई हुई हैं। ऑफ स्क्वारल्स गेम कह रहा है एक गिलहरी का गेम की तरफ खोई हुई, क्योंकि जिस क्लास में बैठा हुआ है वह उसके बाहर खिड़कियों की तरफ, जो क्लास खिड़की लगी है उस खिड़की की मदद से बाहर देख रहा है कि एक पेड़ पर एक गिलहरी का, एक गिलहरी है जो अपने घोंसले में है, यानी जो अपने खोखले में है, और वो बाहर बाहर आ रही जा रही, उसी गेम को वो बेचारा उसकी तरफ देख रहा है, न कि किताब को देख रहा है या क्लास में बैठ के कॉन्सेंट्रेट है उसका। वो किधर देख रहा है? उधर जंगले की तरफ देख रहा है, उधर खिड़की की तरफ देख रहा है, और खिड़की के रास्ते उस पेड़ पर देख रहा है जिस पेड़ पर वह गिलहरी बैठी हुई है, उस गेम को वो देख रहा है, न कि क्लास को देख रहा है। क्लियर? आगे देखते हैं। In tree room other than this, इसकी अपेक्षा वह उस पर देख रहा है, उस कमरे को देख रहा है जिस कमरे में वह गिलहरी अपना गेम कर रही है। क्लियर है? आई होप पहला स्टेप, पहला स्टेप आपको समझ में आ गया होगा, और कोई अगर दिक्कत आपको आई होप नहीं होगा अच्छी तरीके से, तो थोड़ा ध्यान देंगे। अगर ठीक है, अगर साउंड भी आपका अगल बगल आपका साउंड हो रहा है तो साउंड को भी क्या करना है, आप बंद करना है, अच्छे से समझें। ठीक है, ओके, पहला स्टेप खत्म। दूसरा देखते हैं। ऑन शॉवर क्रीम वॉल्स, वह जो दीवालें हैं, दीवार का मतलब आप देख सकते हैं कि जो दीवालों, घर के दीवालें होती हैं पपड़िया के फूल जाती हैं। ठीक है, पपड़िया के उसमें सफ़ेदी लग जाता है, एक तरह का दहिया जाता है। गर्मी चल रहा है, एक दो दिन रखेंगे तो रोटी पर वैसे दही आ जाता है। अगर रोटी रखेंगे तो दो दिन रख के देखिए, चावल रखेंगे, सुबह रखिएगा तो कल शाम को निकालिएगा, सफ़ेद सफ़ेद रुई जैसा हो जाता है। तो सीधा दो दीवार इतना दिन से बना हुआ है, और वो भी दीवार किस चीज़ का है, डोनेशन से बना हुआ है, चंदा से बना हुआ। तो जरा सोचिए चंदा वाला जो सामान होता है कितना मजबूत, कितना टिकाऊ होता है, ये आप सबको पता है। तो उस विद्यालय की जो दीवार बनी हुई है, ऐसा होता है सब जगह, चंदा से सब कुछ बन जाता है।
दिखाने के बनता है, लेकिन साल कुछ ही समय के बाद डोनेशन की वो सारी चीज़ें ध्वस्त हो जाती हैं। ठीक है, आगे देखिए, तो ऑन शोर क्रीम तो उस कमरे की जो दीवारें हैं वो दहिया गई हैं, ठीक है, पपड़िया गई हैं, छूट रही क्यों? क्योंकि वह डोनेशंस की, दान की बनी हुई चीज़ें हैं। शेक्सपियर हेड, और उसी दीवालों पर शेक्सपियर का हेड लगा हुआ है। हेड का मतलब क्या? मतलब उनका जो यहाँ पे धड़ से लेकर यानी सीने से लेकर पूरे शरीर को कवर किया गया, पूरी बॉडी को फोटो नहीं बनाया गया, बल्कि सीने से। अभी post card I mean passport size का फोटो खिंचवाते हैं तो पैर से लेकर कपारे तक का थोड़ा फोटो खिंचवाते हैं, सीना पर के यहाँ से यहाँ से खिंचवाते हैं, यही ना है आपका फोटो। तो इसमें भी जो फोटो लगा हुआ है, जो दीवार पे चपकी हुई है शेक्सपियर का फोटो उस क्लास में, तो वो भी सीने से लेकर सर तक का ही है, नीचे कमर से नीचे नहीं है, ठीक है, सीने से ऊपर का सर का फोटो वहाँ पे क्लास में लगा हुआ है। क्लियर है बातें? अब देखिए क्लाउडलेस एट डॉन, यानी उसमें शेक्सपियर का फोटो लगा हुआ है और क्लाउडलेस यानी एकदम बादल रहित मॉर्निंग टाइम का पिक्चर लगा हुआ है, यानी जो फिगर, जो पिक्चर, जो सीनरी लगी हुई है वह क्लाउडलेस डॉन है, मतलब बादल रहित उषा काल का पिक्चर, एक फोटो लगा हुआ है। क्लियर? सिविलाइज्ड डोम, और एक सभ्य डोम का मतलब था गुंबद, और एक सभ्य गुंबद का फोटो भी उसमें दिखाई दे रहा है। राइडिंग ऑल सिटीज, जो सारे शहर की तरफ ले जा रही है, सारे शहर को तरफ वो दिखाई दे रहा है, यानी जो पिक्चर्स लगे हुए हैं उस कमरे में, जो सीनरीज लगे हैं वो सारे शहरों की तरफ सवारी करा है, दिखाने का काम करा वो जितने भी उस क्लास यानी उस रूम में पिक्चर्स फोटोज लगे हुए हैं। क्लियर? और करा बेल्ड फ्लावरी, बेली के पौधे भी, बेली के फूल का भी पिक्चर्स हैं, फ्लावरी फूलों का भी है। ट्राइकोस वैली, यानी वह जो ट्राइकोस वैली है उसमें बेली के फूलों को भी आच्छादित करके दिखलाया गया उस फोटो के, उस पिक्चर, उस सीनरी के माध्यम से जो उस क्लास में फोटोज लगाए गए हैं। क्लियर? ओपन हैंडेड मैप, और एक तरह से खुला हुआ एक ओपन हैंडेड मैप है, एक खुला हुआ मैप है, चित्र है, नक्शा है। अवार्डिंग, जो यह अवार्ड करता है, जो यह बताता है, जो यह परिचय कराता है, द वर्ल्ड इट्स वर्ल्ड, एक संसार को दूसरे संसार से क्या कराना चाहता है, परिचय कराना चाहता है। यानी उस फोटो को देखकर बच्चों के मन में ये बात आती होगी कि इसी टाइप का दुनिया होगा, इस टाइप का स्विट्जरलैंड होगा, ऐसा ही ताजमहल होता होगा, ऐसे ही शेक्सपियर हैं, अरे ये ऐसी नदी है, अरे नहीं वो ऐसी नदी है, क्योंकि इनकी दुनिया ही वह क्लास है, उससे कभी वो बाहर नहीं गए। तो वह जो पिक्चर्स है, वह जो फोटोज है, वह जो सीनरीज है, वह सारे के सारे वह फोटो के माध्यम से दूसरे दुनिया का उन बच्चों को क्या कराना चाहता है, ताल्लुक कराना चाहता है, संपर्क करना चाहता है, परिचय कराना चाहता है। कौन कराता है? वो फोटोज करा रहे हैं, क्योंकि बच्चे कभी उस चीज को बाहर जाकर देखे नहीं है, तो उन फोटो के माध्यम से वो बाहरी दुनिया को भी समझ सकते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं। फिर करा है एंड एट, और फिर भी फॉर these children, ये जो बच्चे हैं, these Windows, ये जो खिड़कियां हैं, not this map, यह नक्शे नहीं हैं। ये बच्चे जो हैं यह उनका नक्शा नहीं है, वह मैप्स है, जो खिड़कियां वो नक्शे नहीं हैं। Their world, ये केवल नक्शा ही नहीं है उनका कि पिक्चर है, फोटोज है, वाह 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 वाह, ऐसा नहीं है, केवल नक्शे नहीं है, बल्कि ये उनकी पूरी दुनिया है। एज एग्जाम्पल, अगर किसी के पास साइकिल है तो वह, और बेचारा गरीब है, तो उसकी साइकिल ही उसके लिए बीएमडब्ल्यू कार है। आप उसको देखकर मजाक मत उड़ाइए, ठीक है। वह अपनी औकात से अगर साइकिल भी लिया है अपनी कमाई से, तो वह कार, वह साइकिल भी उसके लिए बीएमडब्ल्यू की कार है, क्योंकि उसके वो कार जो मिला हुआ है, I mean जो साइकिल मिली हुई है, उसकी मेहनत की कमाई हुई है, ठीक है। अगर किसी को इस तरीके से अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, हर्ट होता है उसको। क्लियर है ना? तो मेरे कहने का मतलब है, तो वह जो पूरी क्लास है, खिड़कियां हुई है, वह जो मैप्स हैं, वह केवल उनका मैप नहीं है, उन बच्चों की वो पूरी दुनिया है, क्योंकि वह पूरी दुनिया को उन चित्रों के माध्यम से देख लेते हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं। फिर बता रहा है where all their futures painted, जहां पर उनके सारे भविष्य पेंटेड हैं, मतलब चिन्हित की गई हैं या पेंट की गई हैं, पुताई की गई, यानी उन चित्रों के माध्यम से उनकी पूरी दुनिया, उनकी पूरी भविष्य उसमें दिखाई देती है, उनकी पूरी दुनिया है वो। क्लियर है? आगे देखते हैं। विद ए फॉग, और कह रहा है उस पूरे पेंटेड में उनका जो भविष्य है एक तरह से फॉग है, फॉग का मतलब धुंधला बना हुआ है, यद्यपि उनका जो जीवन है उसी में ही संकुचित है और उससे वो बाहर नहीं जा पाते हैं, इसलिए वह जो दुनिया, वह पिक्चर्स है, एक तरह से, एक तरह से कोहरे के समान उनके जीवन पे छा चुका है। क्लियर है? आगे देखते हैं। A narrow street sealed in, और कह रहा है, और कह रहा है एक नैरो स्ट्रीट, और वह उन चीज को उनके तंग गलियों में, नैरो का मतलब होता है संकरा होता है, पतला होता है, दुर्लभ होता है, और स्ट्रीट का मतलब गली, यानी वह चीजें, वह पिक्चर्स उनको उन गलियों में, दुर्लभ गलियों में लेकर जाता है। In with a lead sky, यानी ऐसे आसमान के नीचे लेकर जाता है।
फार फार फ्रॉम रिवर्स, जो बहुत दूर दूर यानी नदियों से दूर लेकर चला जाता है, अर्थात वह कभी नदियों को नहीं देखे होंगे, लेकिन उन पिक्चरों में वह नदियों को भी देख लेते हैं, अर्थात उस चीज़ से वे वंचित होते हैं। फार फार फ्रॉम रिवर, वह नदियों से, यानी कभी वह नदी को नहीं देखे, कभी वो झेलम नदी के पास नहीं गए, कभी वो त्रिवेणी नदी के पास नहीं गए, उनके लिए उनके गांव का पोखरा ही उनके सब कुछ है, क्योंकि वह उससे बाहर नहीं गए हैं। बात समझ में आ रहा है ना? तो जो जिसके पास मौजूद है उसकी वो पूरी दुनिया वही है, तो पूरा भविष्य तो वही उनका हो नहीं सकता, क्योंकि उससे भी उनको आगे जाना चाहिए, लेकिन सुविधाओं की वजह से वो पूरी दुनिया उन्हीं की है। क्लियर है? आगे तो कह रहा है फार फ्रॉम फ्रॉम, कह रहा है फार फार फ्रॉम रिवर्स, वह बहुत सारे नदियों से दूर है बेचारे, कैप्स अंतरीपों से दूर हैं, एंड स्टार्स ऑफ वर्ल्ड, और इस संसार के सितारों से दूर हैं, अर्थात सारे सुख सुविधाओं से बेचारे वो दूर हैं कि उनकी पूरी दुनिया उन्हीं फोटो और पिक्चर्स में खोई हुई है और वह उन्हीं चीज़ों को अपना सब कुछ मान बैठे हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं, जिससे उनका भविष्य क्या है, एक तरह से धुंधला हुआ है, क्योंकि उनको सुविधाओं को नहीं मिल पा रही हैं, वंचित हैं वो। आगे देखते हैं थर्ड लाइन, श्योरली निश्चित रूप से शेक्सपियर इज विक्ड। शेक्सपियर यहाँ विक्ड का मतलब दुष्ट से मतलब नहीं है, हेट से मतलब है। वास्तव में जो शेक्सपियर का फोटो लगा हुआ है एक तरह से घृणास्पद है, घृणास्पद मतलब नफरत के पात्र है वह फोटो। क्यों नफरत के पात्र शेक्सपियर का वहां पे फोटो बता रहा है? The map a bad example, जो उस उनके क्लासों में जो मैप्स लगे हुए हैं एक प्रकार से वो बुरे उदाहरण है उन बच्चों के लिए। क्यों बैड एग्जाम्पल्स हैं? विद शिप्स, विद शिप्स मतलब क्या, जिन चित्रों में जहाज लगा हुआ है, एंड सन सूर्य है का फोटो लगा हुआ है, एंड लव टेम्पटिंग यानी सूर्य का पिक्चर्स भी दिखाई दे रहा है, जहाज का पिक्चर्स भी लग रहा है, विलियम शेक्सपियर का भी पिक्चर्स लगा है। तो एक प्रकार से ये सारे जितने भी मैप्स हैं, जितने भी फोटोज फिगर्स लगे हुए हैं, ये सारे के सारे एक तरह से बैड एग्जाम्पल हैं। क्योंकि बैड एग्जाम्पल इसलिए है, and love tempting to them still, क्योंकि वो बच्चे जो सभी चीजों से क्या हैं, वंचित हैं, परेशान हैं, उनके जीवन में ये चीजें नहीं है, उस चीज को पाने के लिए टेम्प्ट करें, लालच उनके अंदर है और उस चीज को चुराने का प्रयास करते हैं, लेने का प्रयास करते कि मैं उस चीज को मैं ले लूं, छीन लूं। इसलिए ये सारे पिक्चर्स जितने भी फोटोज लगे हुए हैं दीवारों पे, उस बच्चे के अंदर एक लालच का संदेश जा रहा है कि मैं उन बच्चों को, उन फोटोज को मैं ले लूं। इसलिए कवि यहाँ बताना चाहता है कि ये सारे चीज़ें एक प्रकार से बैड एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि इन चीज़ों को देखकर बच्चे के अंदर उस चीज़ को चुराने की लालच पैदा हो रही है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं।
फॉर लिव्स, उनके जीवन के लिए, उन बच्चों के लिए, दैट स्लाइली जो बहुत धूर्तता तरीके से, बहुत गलत तरीके से टर्न बदल जा रही है, इन their crammed holes, उनके तंग गलियों में चली जा रही है। मतलब वो जो चीज़ सीख रहे हैं वही चीज़ वह लेके चले जा रहे हैं, कहाँ पर, अपने परिवार के बीच में लेकर जा रहे हैं। अर्थात जो चीज़ education उनको उस दीवारों से मिल रही है, उस फोटो से मिल रही है, उसी education को लेकर वह चले जाते हैं। कहाँ पर, उन तंग गलियों में। तंग गलियों का मतलब अपने घरों में, अपने कस्बों में, अपने पड़ोस में। क्लियर है? आगे देखते हैं। From fog to endless night, और कह रहा है from fog to endless night. From fog, fog, fog का मतलब क्या, एकदम अंतहीन रात तक, अंतहीन रात तक जो कोहरे छपे हुए होते हैं, ऑन the slag heap, यानी उनके पूरे, उनके रूम में, कमरे में जो ऑन the slag heap, जो बेकार चीजें, यानी यह सारे चोर चीजें हैं जो चोरी कर कर के वो लेकर जाकर उन चीजों को इकट्ठा कर लेते हैं। कह रहा क्या, ऑन their slag heap, और बेकार चीजों का एक तरह से हीप लगा देते हैं, इकट्ठा कर देते हैं, क्योंकि वो सारी चीजें वो लेकर वहां से चले जाते हैं। आगे दी चिल्ड्रन, ये जो बच्चे हैं ये बेकार चीजें उनके लिए हैं। क्या चीजें, जो फोटोज वगैरह लगी हुई सब कुछ लेके वह उनके अंदर चोरी की भावना आती है और वह उनका दिमाग डाइवर्ट हो जाता है और वह उन चीज़ों को लेकर अपने घर पे लेके चले जाते हैं और एक तरह से इसका बेकार चीज़ों का ढेर लगा देते हैं। आगे कर रहा है दी चिल्ड्रन, ये जो बच्चे हैं, विथ मेंडेड ग्लास, यह टूटे हुए चश्मों का मरम्मत भी करते हैं। यानी जो टूटे हुए चश्मे हैं, लेके गए हुए हैं, पाए हुए जो भी चीज़ें, उसके जैसे वो क्या करते हैं, मरम्मत भी करते हैं। Like bottles bits on stone, ठीक उसी प्रकार से जिस तरह से पत्थर के ऊपर टूटे हुए शीशे के टुकड़े होते हैं उसको जोड़ने का काम करते हैं, ये बच्चे भी उन्हीं टूटे हुए शीशों को, बॉटल्स को मरम्मत करके चश्मा बनाने का भी काम करते हैं। All of the time, all of their time, उनका पूरा जो समय होता है, स्पेस आर फॉगी स्लब, एकदम धूमिल हो जाता है। अर्थात पूरा जो जीवन उन बच्चों का है एक तरह से कह सकते हैं फॉगिंग हो जाता है, धूमिल हो जाता है, ब्राइट नहीं रहता है। सो, इसलिए ब्लॉट देयर मैप्स, उनके इस मैप्स को, उनके इस दाग को हटा दीजिए, नष्ट कर दीजिए। विद स्लम्स, जो गंदी बस्तियां हैं ऐसे जगहों पे उन बच्चों के दिमाग से, उन बच्चों के मस्तिष्क से, उन बच्चों की इन जगहों से उनको रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए। एज बिग जो, जो उनके विनाश का, जो उनके तबाही को प्रलय के रूप में लेकर आती हैं, अर्थात यह जो चीज़ें उनके जीवन में एक अभिश्राप बनकर आती हैं, आप उस चीज़ को क्या कर दीजिए, नष्ट कर दीजिए, हटा दीजिए, ख़त्म कर दीजिए। क्लियर? कवि आपको एक तरह मैसेज देना चाहता है कि हम लोग को इस तरीके से काम करना चाहिए। क्लियर है? ओके, लास्ट लाइन को कवर करते हैं।
अनलेस, तब तक एक काम करना चाहिए जब तक करा अनलेस गवर्नर, कोई गवर्नर, वायसराय, इंस्पेक्टर, कोई प्रशासन या विजिटर या कोई यात्री यहाँ पर न आ जाए। मतलब ये काम तब तक करना चाहिए जब तक इस प्रकार की प्रशासनिक व्यवस्था उस पर ध्यान न दे, न आए, तब तक हमको अपना कार्य करना चाहिए। कभी भी किसी चीज का इंतजार मत करिए। अगर आपके एक कदम बढ़ाने से अगर सही काम होता है तो जैसे अगर आपका एक कदम बेहतर की तरफ चलेगा, आपके एक कदम को जोड़ने के लिए सैकड़ों कदम आपके साथ चलने के लिए तैयार हो जाएंगे। क्लियर है? इसलिए राइटर कहना चाहता है कदम आप बढ़ाइए और उन बच्चों को उनके सही मार्ग तक पहुंचाने का काम करिए, और तब तक ये काम करिए जब तक वहां पर कोई गवर्नर ना आ जाए, कोई पुलिस वाला ना आ जाए या कोई यात्री ना आ जाए। यानी यह चीजें जो देश का विकास बदल सकती हैं, जो देश को एक अच्छे तरह प्रगति के मार्ग पर ले जा सकती हैं, जब तक ये लोग न आ जाए तब तक अपना कार्य करते रहिए। This map becomes their window, in maps को यानी इन नक्शों को उनकी खिड़कियां बना डालिए। एंड these window, और ये जो खिड़कियां हैं, that shut upon their life, जो उनके जीवन को क्या कर दी हैं, बंद कर दी हैं, जो उनके जीवन, उन बच्चों के जीवन को, उनके तंग स्लम्स को एकदम क्लोज कर दी, उनको आगे नहीं बढ़ने दे रही हैं। क्या करिए, कह रहा लिव्स लाइक काटाकॉम, जो कैसे जी रहे हैं, एक तरह से कब्रगाह में कब्र हो गया उनका जीवन, दफन हो गया है, वह खुले होकर जी नहीं पा रहे हैं। उनको ओपन करिए, जाइए और उनको उस जगह जो संकुचित जहाँ पे जगह पे जहाँ पे वो हैं बच्चे, उनको वहाँ से उनका क्या करिए, एक तरह से उनको पुट आउट करिए और ऐसे ब्राइटनेस की तरफ ले जाइए जहाँ पर उनका भविष्य उज्जवल हो सके। तब तक एक काम करते रहिए जब तक कोई वहाँ पे प्रशासनिक प्रशासन या पुलिस वाला या कोई ऐसा प्रशासनिक कार्य जब तक दिखाई न दे कि आप क्या करें, तब तक ये काम आप करते रहिए। क्लियर है? अगले पेज पर देखिए, नेक्स्ट पेज पर लिखा हुआ है break oh break open till the break the town. कह रहा है तोड़ दीजिए, तोड़ दीजिए, क्या तोड़ दीजिए, open till they break the town, यानी इन नगरों को तोड़ दीजिए। तोड़ने का मतलब क्या, इन लोगों का विकास कर दीजिए, बना दीजिए। And show the children green field, और उन बच्चों को जो इन सभी चीजों से वंचित है, परेशान है, उन बच्चों को करा है show the children to green field, हरे भरे मैदानों में उनको जाने दीजिए, अर्थात उनको लक्ष्य को प्राप्त कराने में उनकी मदद करिए ताकि वो भी अपने अचीवमेंट्स को, अपने गोल्स को अचीव कर सके, प्राप्त कर सकें। एंड मेक their world, और उनको उनका संसार बनाने में उनकी क्या करिए, मदद कीजिए।
Run azure on gold sand, और कह रहा run azure on gold sand, run azure, और दौड़ने दीजिए, भागने दीजिए ऑन द गोल्ड सैंड, यानी सुनहरे रेतों पर, नीले सुनहरे रेतों पर उनको दौड़ने दीजिए, भागने दीजिए, अर्थात उनका लक्ष्य उनको प्राप्त करने दीजिए, उनको पूरा मौका दीजिए, पूरा उनको हिंट करिए, पूरा उनको रास्ता बताइए। एंड लेट देम टंग्स, और करा उनकी जबान को, उनके जिह्वे को मुक्त कीजिए, अर्थात उनको प्रश्न पूछने की आज़ादी दीजिए, वो पूछें, वो कहें, ताकि वह अपने लक्ष्य को क्या कर सके, प्राप्त कर सकें। नेक्स्ट आने सेकंड लास्ट करेंगे, रन नेक्ड इनटू बुक्स, उनको पूछने की आज़ादी दीजिए। नेट का मतलब नंगे मतलब नहीं, यानी प्रश्न पूछने का, किताबों को पढ़ने की उनको आज़ादी दीजिए, ताकि वो खुले रूप से ओपन तरीके से जब आपसे प्रश्न पूछेंगे, डिस्कस करेंगे, तब उनका भी जो मानसिकता है, जो intellectual power will be spread, वो भी क्या होगा, बढ़ेगा। आगे क्या कह रहा है देखेंगे, रन नेक्ड इनटू बुक्स, उनको किताबों में दौड़ने दीजिए, अर्थात उनको किताबों को पढ़ने दीजिए, उनको पूरी आज़ादी दीजिए। The white and green leaves open, हरे भरे वातावरण में उनको चलने दीजिए, उनको मौका दीजिए ताकि वो भी पढ़ सकें, आगे बढ़ सकें। हिस्ट्री देयर हो ओज, और उनका अपना स्वयं का क्या करने दीजिए, इतिहास बनाने दीजिए। लैंग्वेज इज द सन, और क्या रहा क्या जो अपने जीवन में क्या करा, whose language is the sun, और कह रहा है भाषा के सूर्य में, अर्थात जब उनका लैंग्वेज सही होगा तो अपनी भाषा के सूर्य में अपना लक्ष्य को भी प्राप्त कर सकें, और उनका जो भाषा का सूर्य होगा, अर्थात जो भी उनका जीवन होगा, वह अपने तेजस्वी और अपने बेहतर नॉलेज के बल पे सूर्य के समान वो चमक भी सकेंगे, आगे बढ़ सकेंगे। तो फाइनली स्टेफन बताना चाहते हैं कि अगर इन बच्चों को जो स्लम एरिया में रहते हैं, अगर उनको मौका दिया जाए, चाहे वो केवल ट्राइलोस वैली की बात नहीं है, आज भी हमारे समाज में ऐसे जगह हैं, ऐसे स्कूल्स हैं, ऐसे एरिया हैं जो इन सभी चीज़ों से, एजुकेशन से या तमाम तरह के कन्वेंस से वंचित हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि वह उसी के लायक हैं। अगर वो इस तरीके से हैं तो कहीं ना कहीं हमारी विफलता है, हमारे गवर्नमेंट की, हमारे प्रशासन की यह विफलता है। और हमें as good as possible we have to conscious and then we have to go their places and, and then everybody will be awareness. Let's awareness to all the peoples which belongs to us. हमें जाकर ऐसे लोगों को अवेयर एक तरह से करना चाहिए, जागरूक करना चाहिए, ताकि जो उनकी मानसिकताएं हैं, जो बेचारे इतने पिछड़े हुए हैं, जो अपने जगह से कहीं जा नहीं पाते हैं, उनको भी एक बार आगे बढ़ने का अवसर जरूर देना चाहिए। इसलिए आपके अगल-बगल जो भी कुछ हो, आप नहीं कुछ कर पा रहे हैं तो उनका सहयोग करने का काम करिए, ईश्वर भी आपका साथ देगा। Thanks to all watching AVS English Zone.